वेलकम टू वुनेसाला आज मैं आपको बच्चों की हून की वैली जोती बनानी सिखाऊंगी जो की भोती आसान और सुंदर है इसमें तीन डिजाइन डाले हैं एक दो तेन मैं आपको बना कर दिखाती हूँ देखिए इसमें मैंने 35 डाले हैं और इसे हम अपनी तरफ से ही यानि के सारा उल्टा उल्टा वोनेंगे अगर हमें ये वैली बड़े बच्चों के भी अच्छी लगती है बड़े बच्चों के आप जितनी बड़े बनाएंगे उसके एसाफ से इसमें फंदे डाल सकते हैं इसमें हम ये आठ सलाई सारी उल्टी उल्टी डालेंगे हमें इसमें के उल्टी में बच्चों के वालेंगे इसमें बच्चों के लुच्चूं के इसलाई ओंदे प्त्क्रस्प्चूं के लागता है इसकी दूसरे सलाई भी उल्टे जाएगी झाल देखे इसमें हम 8 सलाई चार सलाई इधर से और 4 सलाई इधर से यहनिके उल्टी सीधी हम 8 सलाई बुनेंगे सारा उल्टा उल्टा ही बुनेंगे देखे यह मैंने 8 सलाई बना ली है अब हम इनके 3 हिस्से करेंगे 11 फंदे इधर 11 फंदे इधर बीच में 13 फंदे रह जाएंगे पहला फंद हम ऐसे उतारेंगे फिर हम दूसरा धागा आगे रहेगा पहला फंद फिर पिना बुना उतारेंगे धागा आगे रहेगा फिर तीसरा फंदा ऐसे पुनेंगे एक फंदा बिना बुना एक फंदा बुनेंगे धागा आगे रहेगा एक बुना बाँ एक बिना बुना हमारे 14 फंदे पुरी हो गए है अब हम धागा आगे रहेगा और एक फंदा जाले डालते हुए सीधा बुनेंगे फिर धागा आगे करेंगे फिर एक फंदा सीधा बुनेंगे यह हमें तेरा फंदे ऐसे ही बुनने है देखिए एक दो तिन यह दागा आगे रहेगा दस सीधा करेंगे चाट पांच चैह साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा देखिए हमने तीरा फंदे एक दो तीन चाट पांच चैह साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा और इधर हमारे ग्यारा फंदे एक दो एक दो तीन चाट पांच चैह साथ आठ नो डस ग्यारा तो दाग आगे करेंगे एक फंदा इलटा बुनेंगे एक वी करेंगा वादेंगे एक दाब हमारे निए अचा music Extrement और उल्टी सलाई सारी उल्टी ही बनी जाएगी, पूरी उसमें उल्टी सलाई उल्टी ही बनी जाएगी, मैं आपको इसमें आप और भी कोई भी डिजाइन डाल सकते हैं, इसे जो बच्चा चपल या सूज नहीं पैन सकते उसके लिए बहुत ही अच्छे है कमड़े के अंदर अंदर देखे हमारी दूसरी सलाई पूरी होगी, अब हम तीसे सलाई पहला फंदा बिना बुना उतारेंगे, अब जो फंदा हमने दूसका भी बिना बुना लिया था, उसे हम इस बार बुनेंगे और जो हमने बुना था, धागा आगे रहेगा, हमें सारा उल्टाई बुना, जो फंदा हमने बुना था, उसे बिना बुना उतारेंगे एक बुना था, उसे बिना बुना उतारेंगे एक बुना एक बिना बुना देखे हमारा यह हमने बुन लिया और यह इसे हमें बिना बुना उतारना है, धागा आगे रहेगा और हम जाले डालेंगे और एक बुना अब हमारी यह दो फंदे बीच में सीध्या जाएंगे फिर जाले डालेंगे फिर दो फंदे सीध्या जाएंगे फिर जाले डालेंगे दो फंदे सीध्या जाएंगे जाले डालेंगे दो फंदे सीध्या जाएंगे जाले डालेंगे जाले डालेंगे जालेंगे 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 उसे बिना बुना उतारेंगे अब ये हमारे जानी की दूसरी सलाई भी कम्प्लेट उल्टी सलाई सारे उल्टी ही जाएगी रहसा लुटना बना झालरे इनारे उल्सका हमारे आनी की ओिता उल्सका ठाहता मिंदा बू़fill जाएगीजिया उतारे एंजिए जड़िता इंपातरी स्थमुमुमुमुमुमुमुमुमुमG scroll button झाल झाल पहला फंदा बिना मुना फिर दूसरा फंदा भी बिना मुना उतारेंगे और तीसरा फंदा बुनेंगे फिर हम पहला फंदा बिना मुना उतारेंगे और दूसरा बुनेंगे ऐसे बिना मुना और बुना बिना मुना और बुना उतारेंगे यह हमारे ग्यारा फंदे ऐसे ही शीज चलते जाएंगे एक बना दीन दीन टा और दीन धादेल Virgin एक, दो, तीन देखिए यह हमारी जाली ऐसे थिर्षी-थिर्षी जाएगी यह हमारी जाएगी दिजाइन पुरा हो गया फिर आपना व्याही के एक फंदा बिना बुना एक बुना एक फंदा बिना बुना एक फंदा बुनेंगे जो फंदा हमने बुना था पहली सलाई में उसे बिना बुना उतारेंगे और जो बिना बुना उतारा था उसे बुनेंगे फिर उल्टी सलाई साजे उल्टी जाईए यह ले जाए ना अगर जीरो साइद के बच्चे से एक साल तक के बच्चे का है अगर हम बड़े बच्चे का बना रहे हैं तो हम इसमें आठ सलाई भी डाल सकते हैं यह हमने 6 सलाई का डिजाइन डाला है अजाए कि पर भी जाए गल्टी जाए अए झाल झाल हमारा रिजाइन पूरा हो गया है और यह सिरफ छैसल आई का रिजाइन है और यह वाला डिजाइन जो हम डालते हैं इससे की जो हमारी एडी की साइड पीछे की साइड तरफ है यह टाइट रहने के लिए हम यह वाला डिजाइन डालते हैं इन जिससे की जब हम वैली पहनने तो वह बार बार एडी में से निकलेके ले न पहला पार फंद है और दूसरा फंदा बोलेंगे फिर द्विना बोला फिर बोलेंगे ऐसे ही इसे वाले सलाई में हम आइसे ही हमारे यह पूरे ग्यारा फंदे ऐसे चलेंगे अगर हम ज़ाजा फंदे डाल रहे हैं तो आप इसमे तेरा फंदे धर कर सकते हैं बीच में आप जितनी भी बड़ी आप वैली बनाओगे उसी हिसाब से आप इसमें डिजाइन डालना अब हम पूरे सलाई उल्टी उल्टी ही बुनेंगे अब इसमें डिजाइन नहीं डालेंगे हैं क्या भुब टीचिघक कि पूमके और हैं कर दो बड़्य लागे हैं प्यद्दी कि उज बुब अवा जोremos Hmm करूँ करे एंगे हैं अगर हम बड़े की बुन रहे हैं तो उसमें हम यह लाज तक भी ले जा सकते हैं यह वाले बंदे मैं इन्हें अगले सलाई में बंद कर दूँगी और देखिए अब मुझे यह 12 सलाई ऐसे ही बुननी है इसमें 6 इधर ही उल्टी और 6 पीछे की तरफ उल्टी देखिए हमारा पीछे वाला पीछे का डिजाइन भी ऐसे बन गए और आगे का ऐसा बन नहीं हम आपको करके दिखाते हूं देखिए यह मैंने पुरा कर लिया है यह ऐसा बन कर आएगा और इसमें मैं आप आपको बन करना बताऊंगी इसको हम ऐसे कर लेंगे और जितने भी फंदे हमारे सलाई में आते हैं उसके हम आधे आधे फंदे कर लेंगे इसमें 37 इधर है 37 इधर है मैंने सारे फंदों को आधा आधा कर लिया है अब मैं आपको बन करना बताऊंगी देखिए एक फंदा इस सलाई में से और एक फंदा इस सलाई में से ऐसे सीधी तरफ से ही बनेंगे दोनों फंदे निकाल दिये फिर एक फंदा इधर से एक फंदा इधर से और एक फंदा हम फंदे के उपर से उतारेंगे एक फंदा इधर से और ऐसे सलाई के उपर से उतारेंगे एक फंदा इधर से लेंगे एक फंदा इधर से लेंगे आप इसे ऐसे भी कर सकते हैं कि ऐसे सलाई में डालो और फिर इधर से एक फंदा लो फिर इसमें ज्यादा अच्छी सेप आती है फंदा इधर से और एक फंदा ऐसे ही हम इसे ऐसे ही बंद करते चले जाएंगे जी ऐसे अच्छी से इसे हुआ है थक्ष्ट्रूल वाल, बंदा dá जर हैं लो लो है कि वोडनी कि जढ़ की यूदाई झाच़ जवटने झाच़ झाच़ है जढ़ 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 हैं झाच़ से झाच़ कोड़नी झाच़ है कर दो झाल झाल आरी दिन्या झाल झाल देखिया यहां हमारे पूरे फगंदे घट गए है और हम इसे गोले को ऐसे निकाल लेंगे और ऐसे दाव खिर देंगे देखिये फ्रेद्स यह हमारी उल्टी साई है यह ऐसे ऐसे बनकर आया है देखिये कित्या सुन्दा लग रहा है अब हम इसे सिधा करते हैं देखिये मैं आपको सिधा देखिये सीधी तरफ से ऐसा सीधी तरफ से ऐसी आई है अब आपको इसे सिलाई करन के दिखाते हूं देखिये मैं अब कुसिलना बताते हूं यह जो है हमने हमारे फंदे का धागा था इसको हम ऐसे कर लेंगे इधर से लेंगे और यह दागा हमारा सिलाई में आ जाएगा हम इसको ऐसे ही बंद करते हैं इधर से लेंगे इधर से लेंगे ऐसे दोनों सिरे ऐसे हम लाएंगे इसमें ज्याद़ सिलाई का काम भी नहीं है और यह बहुत ही आसान वैली है आप इसे बड़े भी बनाकर पहन सकते हैं जैसे आप ठंड में काम करते हैं जब जोती नहीं पहनते तो आप इसे कमरे के अंदर अंदर बनाकर पहन सकते हैं देखें यह हमारी दोनों वैली जोती बनकर तैयार हो गई है आप इसे बनाकर देखें वीडियो को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और बैला का इनका बटन दबाएं थैंक्यूं